ए टू के बहुत सारे छात्रों के कमेंट आ रहे थे, साथ ही इंस्टाग्राम पर मैसेज आ रहे थे कि सर ये बताइए जो हमारा इवेंट सेमेस्टर चल रहा है इस समय उसका एग्ज़ाम कितने तारीख तक होगा। जी हाँ गाइस, इस वीडियो में आपको विथ लाइव प्रूफ आपको बताने वाला हूँ कि जो ए के टू का इवेंट सेमेस्टर एग्जाम है वो कितने तारीख से आपका स्टार्ट होगा। साथ ही जो फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम अभी ख़त्म हुआ है कुछ दिन पहले, उसका रिजल्ट कब तक आएगा, और जो आपका लेफ्ट ओवर एग्ज़ाम को लेकर नोटिस आई है, कौन-कौन लेफ्ट ओवर एग्ज़ाम का फॉर्म भर सकता है और लेफ्ट ओवर एग्ज़ाम कितने तारीख से कंडक्ट कराया जाएगा, सारी चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आप लोग फटाक से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि ए के टू इवेंट सेमेस्टर का एग्ज़ाम कब तक होगा, क्योंकि सबसे ज़्यादा यही सवाल पूछे जा रहे हैं। तो देखिए, जो आपका इस समय सेशन चल रहा है नया वाला, अभी आपको पता होगा थर्ड ईयर फोर्थ ईयर का रिजल्ट आया था, अब उसके बाद नया सेशन चल रहा है, तो इसका एग्ज़ाम कब तक होगा। और फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर के भी छात्र पूछ रहे हैं कि सर हमारे इवेंट सेमेस्टर का एग्ज़ाम कब होगा, क्योंकि एग्ज़ाम हमारा छः अप्रैल के आसपास खत्म हुआ। तो देखिए, ए के टू का जो एकेडमिक कैलेंडर आया था इक्कीस बाईस वाला, उसके अकॉर्डिंग अगर मैं थोड़ा सा समझूँ, उसके बाद मैं अपना ओपिनियन बताऊँगा। देखिए, यहाँ पर सारी चीज़ें आप लोग देखोगे, इसको मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर डाल दूंगा, वहाँ से भी आप लोग पढ़ सकते हो। तो देखिए, यहाँ पर बोला गया है कि last date of submitting sessional marks of theory and practical to university. इसमें देखिए, ये ऑड वाला बोला गया था दिसंबर इकतीस, और जो इवन वाला है बोला गया है इकतीस मई तक आपके कॉलेज वाले आपका सेशनल मार्क्स और प्रैक्टिकल का मार्क्स यूनिवर्सिटी को अपलोड कर देंगे। उसके बाद बोला गया एंड सेमेस्टर थ्योरी एग्जामिनेशन, यहाँ पर जनवरी चार से तीस जनवरी तक बताया गया था ऑड वालों के लिए। इवन वाले के लिए बोला जा रहा है, जो इवन सेमेस्टर चल रहा है इसके लिए बोला जा रहा है कि एक जून से बीस जून के बीच में आपका इवन सेमेस्टर का एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा अकॉर्डिंग टू एकेडमिक कैलेंडर, एक जनवरी से ए सॉरी एक जून से बीस जून के बीच में। लेकिन अब मैं अपना ओपिनियन बताऊं कि क्या एग्ज़ाम एक जून से बीस जून के ही बीच में होगा, तो मेरे अकॉर्डिंग ये एग्ज़ाम बीस जून से न होकर, क्योंकि आपको पता होगा सेशन लेट स्टार्ट हुआ है, तो ये आपका एग्ज़ाम जुलाई फर्स्ट वीक में जाएगा। कब जाएगा? जुलाई फर्स्ट वीक में। देखिए, इसमें दो कंडीशन बनेगी, पहले दोनों कंडीशन आपको समझा देता हूँ। या तो A K two third year fourth year का एग्ज़ाम फिर पहले कराए और फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के एग्ज़ाम बाद में कराए, क्योंकि आपको पता होगा थर्ड ईयर फोर्थ ईयर का एग्ज़ाम हम लोगों का जनवरी में ख़त्म हुआ, लेकिन जो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर वाले हैं उन लोगों का एग्ज़ाम अब जाके अप्रैल में ख़त्म हुआ। तो इससे क्या हुआ कि फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर वाले पीछे हो गए और हम लोग आगे हो गए। हम लोगों का सेशन पहले से चल रहा है, लेकिन जब हम लोग पढ़ाई अपनी इवेंट सेमेस्टर कर रहे थे तो उस समय फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर वाले अपने ऑड सेमेस्टर का एग्ज़ाम दे रहे थे। तो इसमें ए के टू के सामने दो चुनौती है। अगर A K two first year second year का एग्ज़ाम बाद में करा के थर्ड ईयर फोर्थ ईयर का जैसे ऑड में कराया वैसे कराना चाहेगा, तो आपका एग्ज़ाम मान के चलो कि पहली जुलाई के लगभग लगभग लास्ट जनवरी लास्ट जून मतलब पच्चीस जून के बाद से आपका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जाएगा, अगर फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम बाद में कराती है तो।
अगर A K two first year, second year, third year, fourth year सबको साथ में लेकर चलना चाहती है इस बार, ये जो इवन सेमेस्टर एग्जाम होगा, क्योंकि नया जो सेशन स्टार्ट होगा उसको भी कवर करना है, उसको मेंटेन करना है, क्योंकि क्लासेज आगे पीछे हो गई हैं। तो इस केस में अगर फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर वाले साथ में आ जाएंगे तो आपका एग्ज़ाम 20 जुलाई से पहले नहीं होगा। मान के चलो अगर साथ में होगा, साथ में नहीं होगा तब भी आपका एग्ज़ाम जुलाई फर्स्ट वीक से ही होगा, मतलब फर्स्ट वीक के बाद ही, मतलब जुलाई में आपका एग्ज़ाम होगा, ये मान के चलो आप लोग, बाकी पढ़ाई करो। अब बात करते हैं येलो एग्ज़ाम के बारे में। तो गाइस यार देखिए, यहाँ पर 8 अप्रैल को येलो एग्जाम से रिलेटेड एक नोटिस आई थी, तो मैं वीडियोस नहीं बना पाया, लेकिन यहाँ पर मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ। कुछ छात्र बोल रहे थे सर समझा दीजिए। तो यहाँ पर बोला गया जो येलोई का एग्ज़ाम आपका होगा, यहाँ पर उसकी डेट रखी गई है। देखिए डेट रख, क्या रखी गई है, यहाँ पर आपका जो एग्ज़ाम होगा वो यहाँ पर, इसको मैं पहले पॉइंट समझा देता हूँ, उसके बाद बताता हूँ कब से कब तक चलेगा। जो देखो जो एल का एग्ज़ाम फॉर्म भरा जाएगा वो 9 अप्रैल से 16 अप्रैल के बीच में भरा जाएगा। कब भरा जाएगा? 9 अप्रैल से 16 अप्रैल के बीच में आपका एग्ज़ाम फॉर्म भरा जाएगा लेफ्ट ओवर का। अब लेफ्ट ओवर एग्ज़ाम कौन-कौन दे सकता है? जो छात्र विषम सेमेस्टर 2021-22 की परीक्षाओं में अनुपस्थित थे, अगर आप 21-22 के सेमेस्टर की परीक्षा छोड़ दिए हो किसी रीजन की वजह से, एब्सेंट थे, तो आप लोग लेफ्ट ओवर का एग्ज़ाम भर सकते हो 9 अप्रैल से 16 अप्रैल के बीच में। दूसरा पॉइंट है, जो छात्र उक्त विषम सेमेस्टर 2021-22 की परीक्षा फॉर्म ही नहीं भर पाए थे, अगर आप पिछला वाला जो आउट सेमेस्टर है उसका एग्ज़ाम फॉर्म ही नहीं भर पाए थे और एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे, तो आप इस फॉर्म को भर सकते हो। जो छात्र विषम सेमेस्टर 2021-22 की परीक्षाओं के परीक्षा फॉर्म तो भर दिए थे परंतु परीक्षा शुल्क नहीं जमा किए थे, मतलब जो छात्र एग्जाम फॉर्म भर दिए थे लेकिन एग्जाम फीस पेमेंट नहीं कर पाए थे, आ, वो लोग भी इस फॉर्म को भर सकते हो, मतलब इसमें पार्टिसिपेट कर सकते हो, समझ गए। जो छात्र विषम सेमेस्टर 2021-22 से पूर्व के सत्रों में सीओपी थे या परीक्षा में किसी कारणवश अनुपस्थित थे, वे फॉर्म नहीं भर पाए थे, वह छात्र भी परीक्षा फॉर्म भर सकते हैं। तो ये सभी चीज़ें हो गई। बाकी यहाँ पर एक लास्ट पॉइंट बोला जा रहा है, 1 से 5 तक के आच्छादित जो छात्र अनुपस्थित थे या परीक्षा शुल्क जमा नहीं कर पाए थे, उन्हें कोई परीक्षा फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं है, उनका एडमिट कार्ड स्वतः जारी कर दिया जाएगा। तो इसमें देखो ये बोला जा रहा है कि जो अगर आप अपना एग्ज़ाम फॉर्म भर दिए थे और अपना एग्ज़ाम फीस भी पेमेंट कर दिए थे, तो आप लोगों का एडमिट कार्ड स्वतः जनरेट हो जाएगा। मतलब एग्ज़ाम फॉर्म भरे थे, एग्ज़ाम फीस भी पेमेंट कर दिए थे, लेकिन एग्ज़ाम नहीं दे पाए थे, तो आपको एग्ज़ाम फॉर्म फिर से भरने की आवश्यकता नहीं है, आपको फीस पेमेंट करने की आवश्यकता नहीं है। फीस पेमेंट कौन करेगा फिर से? जो एग्ज़ाम फॉर्म नहीं भरा था। बाकी ऊपर ये जो पॉइंट थे ये एग्ज़ाम देने वालों के बारे में बात की गई थी। अब उसके बाद आपको पता होगा सेंटर भी डिक्लेयर कर दिया गया है टेंटेटिव।
यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कल ही की डेट में 11 अप्रैल को एक ए टू की नोटिस आई है, जिसमें टेंटेटिव एग्जाम सेंटर भी डिक्लेयर कर दिया गया है, जो जो छात्र लेफ्ट ओवर का एग्जाम देंगे। तो इस नोटिस को भी आप लोग मेरे टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर लोगे। knowledge FataFat नेम से टेलीग्राम चैनल है, या तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से ज्वाइन करना। अगर वहाँ से लिंक काम नहीं करती है तो आप लोग knowledge FataFat सर्च करके ज्वाइन कर लो, वहाँ पर सभी नोटिस आज मैं प्रोवाइड कर दूंगा। जो कल टैबलेट की लिस्ट आई तो उसको भी प्रोवाइड कर दूंगा, समझ गए। बाकी बात करें जो फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर का result है, तो उनका एग्ज़ाम I think छः सात अप्रैल के बीच में ख़त्म हुआ है। तो इनका result देखो भाई दस मई तक आएगा। कब तक आएगा? दस मई से पहले इनका result नहीं आएगा। दस मई, दस से पंद्रह मई के बीच में इनका result डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो I hope कि आप लोग सारी बातों को समझ गए होंगे, लेफ्ट ओवर के बारे में भी और even सेमेस्टर exam के बारे में और फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के result के बारे में। अगर फिर भी कोई डाउट हो, कन्फ्यूज़न हो, आपको इंस्टाग्राम पर पूछिए, नहीं तो कमेंट सेक्शन पूछिए, आपका रिप्लाई जरूर मिलेगा। तो चलिए मिलेंगे नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय।